एक दंत बल्वंत बिनायक संजो तुमको सीस नवाय राग राग नीमात शारदा बसो हमारे कंठे में आए भूत पूर्व किड़ केट खिलाडी जिनके आज रही गुन गाए धाकड बल्ले बाज देश का ना महयो राज से बत लाए अंतराश्टिय किरकेटर है प्यार से यूबी कहके बुलाए बच्चा बच्चा इन्हे जानता जगमेली पहचान बनाए बिस भोड़ तक बल्ले बाजी को पाए हाथ से करते जाए जिनका किरकेट खेल देख करे दुनिया आच रज में पढ़ जाए जिनका किरकेट खेल देख करे जिनका किरकेट खेल देख करे दुनिया आच रज में पढ़ जाए जिनको किरकेट प्रेमियों ने अपने दिल में लिया बसाए मात्र भूमी भारत माता की सदा ओर से खेले जाए हुए राज ने इस दुनिया में देश का गोरब दिया बढ़ाए दुनिया के कोने कोने में दिया तिरंगे को लहराए उन्होंने बल्ले वाजी करके दुनिया को दीना चोका छै गैंदों में छै ही चकके युवे राज ने दिल लगा तालियों की गड़ी गड़ा हटे गुज गई दुनिया में जहा एसा करके युवे राज ने लीना बल्ड रिकार्ड बना एसा करके युवे राज ने एसा करके यू राजने लीना बल्ड विकाड बनाई करी गेंद बाजी भी अच्छी बीने कईब केचेट काई कर गए बल्ले बाजी एसी दिया गेंद बाजो को रुलाए कई भार तोटी में इंडिया एव राजने दईजता जब जब प्रिसर पड़ा तीम पर यू भी गई निकल कर आए करे बल्ले बाजी उन्होंने छक्के चौके दिये लगा जाती हार की ओरी इंडिया जीत की ओर दई पहुचा इस किरकेट खेल में आके ली ने कई रिकाड बना जिन्होंने अपने अच्छ खेल से लिये अने को अबाट पा जिन्होंने अपने अच्छ खेल से जिन्होंने अपने अच्छ खेल से लिये अने को अबाट पाई पंजाबी परवार में जन्में चंडी गड़बो सेहर बताई सन 1981 में जन्मे लिया इव राज ने आ जन्मित थी है बारा दिशंबर यव राज की रहे बतलाई पिता रहे किरकेट खेलाडी पीम इंडिया के बतलाई ओगे राज है नाम पिता का माता सब नम से बतलाई पंजाबी फिल्मों में पिता जी अभिनेता भी रहे बताई बच्छ पन में ही उवे राज ने काम किया फिल्मों में आए सरी जोरावर से हैं भाई सिख धर्म से हैं समझाए सरी जोरावर से हैं भाई सिरी जो राबर से हैं भाई सिख धर्म से हैं समझाए ये वो राज ने चंडी गड़ में लीनी अपनी सिख चापा दिये भी पबलिक स्कूल में सिरी वो राज पढ़े थे जाए बजपन में ही तेनिस खेली प्रोलर इसकेटिंग में जाए रही रुची उन्हें इन खेलों में अच्छे खिलाडी बन गए जाए नेशनल अंडर पोरे टीम की चेंपियनिसिप भी जीती जाए कई टाफिया जीती उन्होंने प्रोलर इसकेटिंग में जाए खुच हो कर युव राज जीने पिता को टोपी दाई दिखा बोले पिता लड़कियों बाले खेली पसंद हमें हे ना बोले पिता लड़कियों बाले बोले पिता लड़कियों बाले खेली पसंद हमें हे ना बनो एक किरकेट खिलाडी तुम किरकेट सीख लो जा तब से किरकेट लगे खेल ले सिरीव राज तुम्हें बतलाई एक बार युव राज को ले कर पहुच गए सिद्धू ढग जाए बोले योगे राज सिद्धू से भाईया जरा देख लो आए कैसा खेले रहा मेरा बेटा किरकेट हमें देव बतलाई एक राज की बल्ले बाजी जब सिद्धू ने परखी जाए बोले नवजोत से सिद्धू भाईया सुन लो कान लगाए बोले नवजोत से सिद्धू बोले नवजोत से सिद्धू भाईया सुन लो कान लगाए आपका बेटा ठीक तरह से बल्ले बाजी ना कर पाई बन नहीं सकता एक किरकेटर इसको तो इस टेकिंग भाई बोले योग राज बेटे से अपना बसता ले तू उठाई मैं देखता हूँ तुझको ही कैसे न किरकेटर बन पाई उन्होंने घर के गाडन में ही लिया एक पिचको बन वाई किरकेट का अभास कराया रोजाना यूबी को जाए घंटों तक अभ्यास कराते पुत्र पसीना खूबे बहा योग राज ने युवे राज को दिया खेल किरकेट सिखा योग राज ने युवे राज को योगिराज ने यविराज को दिया खेल किरकेट सिकाए सुरू किया किरकेट केरियर ग्याराह साल की उम्रे में जाए सर्वे प्रथम अंडर बारह में योवराज भरती हो गए जाए जम्बु कास मेरी अंडर सिक्स्टीन जिसके खिलाब खेले जाए पंजाब अंडर सिक्स्टीन में फिर वो भरती हो गए जाए फिर वो हिमान चल तरे देश की तीमे से मैच खेल गए जाए राष्टी ये लेविल के मैच वो खेले दो हजार तक जाए दो हजार की सन में यूबी अंडर नाइटिन में गए आए दो हजार की सन में यूबी अंडर नाइटिन में गए आए अंडर नाइटिन पिस्प कप खेला मोहमद केप कप्तानी में जाए जिसमें भारत जीत गया था सबने खूब सराहा जाए जिसमें आल राउंड रही करके दिया खेले अपना दिखला प्लेयर ओपे टूनामेंट का लिया अवाड जिन्होंने पाय अपना बहतरीन प्रदर्शने दिखलाते रहे आगे आ आई सी सी नुक आउट ट्रॉफी जिसमें वो सामिल भाय जा यहां उन्होंने पहला वंडे अंतर राष्टिये खेला जा जो केन्या के खिलाप खेला फिर वो आश्टेलिया सजा जो केन्या के खिलाप खेला जो केन्या के खिलाप खेलाप फिर वो आश्टेलिया सजा जिसमें ब्यासी केंदों में ही रन चोरा सी लिये बना खेले लंका कई खिलाप भी अच्छा खेल गई दिखला नेट बेस्ट सीरे जिवो खेले दो हजार दो सन में जहाँ जिसमें तो इंगलेंड टीम ने तीने रन काफी बरसा एल अच्छी बड़ा था अपने आगे तीने सो चौबिस का बतला उनके तेज गेंद बाजों ने बिकट हमारे दिये उड़ा एक के बाद एक सब साथी पल्ले बाज आउट भाई जहाँ खोए पाँच बिकट भारत ने रन एक सो पे तिस बना जिसमें सचन भी आउट हो गए संकट गया बहुत गेहरा जिसमें सचन भी आउट हो गए जिसमें सचन भी आउट हो गए संकट गया बहुत गेहराई तब योग राज निकल कर आई दिया कैप का साथ निभा साजेदारी करके मैच को जीत की ओर दिया पहुचा जिसमें जीत मिली भारत को यूबी गए दुनिया में चाहा दो हजारे तीन में खेले मैच बांगिला देश सजा जिसमें अपना यूवे राज ने दीना पहला सतक लगाई फिर पहुचे सिडिनी में यूबी हेले आश्टेलिया सिजा जिसमें उन्होंने अपना बल्ला दीना तावर तोड़ चला रन ठोके 149 122 गेंद में जा रन ठोके 149 122 गेंद में जा रन ठोके 149 एक 122 गेंद में जा रन ठोके 149 एक 122 गेंद में जाए मैच बेश्ट इंदी जिस खेला जब यह राज सिंग ने जा ठोके दिये रन 114 गेंद में जाए सन दो आजार पांच छे में दो तीन सीरज खेली जा इंगिलेंड दच्छ आफ्रिका पाकिस्तान से खेली जा इन में चो में युवे राज ने तीन सेंचुरी दाई लगा चार अर्द सतक भी ठोके यूबी गई दिलों पर छाय मैंने ओफदा सीर जेन को लगातार ही मिली बता जब धोनी कपतान बने तो यूबी उप कपता ने बता दो हजारे साथ में यूबी पाकिस्तान से खेले जा दो हजारे साथ में यूबी दो हजारे साथ में यूबी पाकिस्तान से खेले जाए मैंने ओफदा सीर जेपाई आध्यसा तक दिये चार लगा दो हजारे तीन में खेले पहला टेस्ट में चबत लाए गूंगोली की जगहे में यूबी खेले न्यूजी लेंड में जाए फिर खेला विस्प कप्टी ट्वंटी दो हजारे साथ में जाए हाड हितर बल्ले बाज की ली अपनी पहचान बना भारत और इंगलेंड बीच में किरकेट मेंच हुआ बत लाए करो या मरो जैसी इस्तिती बन गई थी भारत की हाड मेंच थबो सत्रह ओबर का जिसमें यूबी खेले जाए मेंच थबो सत्रह ओबर का मेंच थबो सत्रह ओबर का जिसमें यूबी खेले जाए बोलर ब्रोड के युवे राजने दिये थे पूरे होस उड़ा इसी मेच में छै गेंदों परे छे ही छक्के दिये लगाए और जिन्होंने बारा बोले में अधेसा तक भी दिया लगाए वो बल्ड कप ट्वंटी ट्वंटी भारत को दीना जितवाए तस जून कोई वे राजने सब को ही दीना चोकाय किरकेट से सन्या से ले लिया दो हजार उन्नीस में आए खेल गए यादिगार पारिया कोई जिन्हें भुला ना पाए लिखार में से भाहिया ने आला संजो बगेली ने दिया सुनाए युवे राजी का आला